Hey guys, welcome back to my channel. In today's video हम लोग CHARAK SUTRA STHAN chapter number 18 पढ़ेंगे, जो कि चैप्टर नंबर 17 तक हैं। उन सब की वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर हैं, अगर आपने देख ली हैं वेरी गुड, अगर नहीं देखी हैं go check them out right now. और उसके बाद आप लोग चैप्टर नंबर 18 पे आइए, पहले 1 से 17 आप लोग पढ़िए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो, फर्स्ट क्वेश्चन is स्थिरत्वम च गौरवम वृष्टा बलम, ये किस संदर्भ में आया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस आप लोग पढ़ लेंगे। फर्स्ट ऑप्शन is वाजीकरण औषध सेवन, सेकेंड है प्राकृत कफ के कार्य, थर्ड is तैल मर्दन के लाभ and the fourth option is सद्वृत्त पालन से लाभ। तो ये जो आपको श्लोक दे के रखा हुआ है, पर्टिकुलर श्लोक जो है उसका मैंने आपको क्वेश्चन का रेफरेंस भी दिया हुआ है। इन श्लोक्स को आपने याद रखना ही है जो यहाँ पे आपको आ रहे हैं, they are very important. आपको ये श्लोक्स छोटे छोटे पार्ट्स हैं जो भी है वो याद रखने हैं, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा आपका that will be the option number second which is प्राकृत कफ के कार्य। जो प्राकृत जो कफ कार्य करता है वो क्या है? स्थिरत्वम च गौरवम वृष्टा बलम, तो ये प्राकृत कफ के कार्य हैं। Now the next question is Charak अनुसार शोथ के कितने भेद होते हैं? तो अच्छा, अकॉर्डिंग टू आचार्य चरक पूछ रहे हैं कितने भेद होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूल जाता है क्योंकि न्यूमेरिक फॉर्म्स में है तो ये क्वेश्चन भूलते ही हैं। Don't worry, अगर आप लोग यहाँ से पढ़ेंगे तो आपके माइंड में सेट हो जाएगा और ये फिर से भूलेगा नहीं, राइट। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है 3, second option is 4, third option is 5 and the fourth option is 7। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first which is 3। Acharya Charak ji के अनुसार शोथ के कितने भेद हैं? उन्होंने शोथ के 3 भेद बताए हैं। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है 3, that will be the correct option for this question. Now the next question is Prabha प्रसादो मेधा, ये किस दोष के अविकृत कर्म है? Now again आपको देखो ये छोटा सा श्लोक दे के रखा हुआ है, प्रभा प्रसादो मेधा, ठीक है, प्रभा और मेधा को प्रसादित करता है। किस दोष के लिए ये चीज़ आई है, किसका ये अविकृत कर्म है? फर्स्ट ऑप्शन क्या है? वात, सेकेंड is पित्त, third is cough and the fourth option is त्रिदोष। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that will be the option number second which is पित्त। तो जो पित्त दोष है ना गाइस, उसके लिए ये वो जब अविकृत फॉर्म में होता है तो ये कर्म करता है, क्या करता है वो? प्रभा प्रसादो मेधा। तो यहाँ पे जो पित्त है that will be the correct option for this question. Now let's move to the next question. Now you can see क्या है क्वेश्चन, पिड़का उत्पादक दोष किस स्थान में स्थित होते हैं?
तो पिड़का उत्पादक दोष जो पिड़का को उत्पन्न करते हैं, ठीक है, उनका स्थान कौन सा होता है उन दोषों का जो पिड़का को उत्पन्न करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन is त्वचा, सेकेंड is रक्त, थर्ड is मांस and the fourth option is both A and B. And the correct option here is the option number fourth which is both A and B. त्वचा और रक्त, मतलब त्वचा और रक्त जो है इनमें होते हैं स्थित पिड़का उत्पादक दोष। तो ये आपको याद रखना है। अगर उल्टा क्वेश्चन आ जाए कि त्व-, त्वचा और रक्त के अंदर कौन सा दोष उत्पन्न, अ, होता है प्रेजेंट, तो that is पिड़का उत्पादक दोष। Now the next question is, कुपित कफ शरीर के बाहरी प्रदेश में स्थित होकर कौन सा शोथ उत्पन्न करता है? तो यहाँ पे बात हो रही है कुपित कफ की। जब कफ कुपित हो जाए और शरीर के बाहरी प्रदेश में, एक्सटीरियर रीजन में बात कर रहे हैं, कौन सा शोथ उत्पन्न करता है? तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है आपके पास? गलग्रह, सेकेंड is गलशुंडी, थर्ड is गलगंड and the fourth option is उपजीविका। तो यहाँ पे क्या है guys correct option? The correct option here is the option number third which is गलगंड। Okay, so now the next question is, किसका उपद्रव युक्त शोथ कष्ट साध्य होता है? तो उपद्रव मतलब उसका जो है बाद में कॉम्प्लिकेशन आ गई कि उसका शोथ हो गया, ठीक है। तो किसी भी डिजीज़ का बाद में इन्फ्लामेशन हो जाना या फिर शोथ उत्पन्न हो जाना उसमें कॉम्प्लिकेशन के बाद, तो ऐसा किस में होता है? फर्स्ट ऑप्शन है स्त्री, सेकंड है पुरुष, थर्ड है दोनों का and the fourth is none of above. तो ऐसी कॉम्प्लिकेशन जो है वो किसी में भी हो जा-, हो सकती है, स्त्री में भी हो सकती है, पुरुष में भी हो सकती है। तो यहाँ पे third option is the correct option which is दोनों का, ठीक है। Now the next question is, स्त्री के लिए कौन सा शोथ कष्ट साध्य होता है? तो कष्ट साध्य की बात कर रहे हैं, ठीक है, जो इजीली ठीक ना हो, कष्ट साध्य होता है। तो स्त्री के लिए स्पेसिफिकली पूछ रहे हैं तो आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन is मुख से उत्पन्न होकर, जो मुख से उत्पन्न हुआ है एंड संपूर्ण शरीर में फैलने वाला। सेकेंड is पैर से उत्पन्न होकर संपूर्ण शरीर में फैलने वाला। थर्ड is गुह्या स्थान से उत्पन्न शोथ and the fourth option is both A and C. यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is the option number fourth which is both A and C. तो अगर पर्टिकुलरली स्त्री की बात करी जा रही है तो वहाँ पे अगर मुख से उत्पन्न हुआ है, सबसे पहले मुख पे अपीयर हुआ है एंड then वो पूरे के पूरे शरीर के ऊपर फैल गया है, तो वो होगा कष्ट साध्य। और अगर गुह्य अंग में हुआ है उत्पन्न तो वो भी होगा कष्ट साध्य। So fourth option is the correct option. Next question is, कृच्छ उत्थान प्रशमो भक्ति ये किस विषय में कहा गया है? तो यहाँ पे क्या आपको दिया हुआ है कि एक पर्टिकुलर श्लोक, ठीक है, और पूछा गया है कि किस विषय में कहा गया है, in relation to what. First option is वातिक शोथ, सेकेंड ऑप्शन है रोहिणी, थर्ड ऑप्शन is कफ शोथ and the fourth option is all of above. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is the option number third which is कफ शोथ, राइट। तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। Now the next question is शोथ के दुष्य कौन कौन से हैं? ठीक है, शोथ के दुष्य बोल रहे हैं कौन कौन से हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज त्वचा, सेकंड ऑप्शन इज मांस, थर्ड ऑप्शन इज रक्त and the fourth option is all of above. तो कौन कौन से होते हैं गाइस शोथ के दुष्य? They are, यहाँ पे आप देखो जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number fourth which is all of above. मतलब त्वचा, मांस और रक्त, इन तीनों की दृष्टि के कारण ही शोथ हो जाता है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज निम्न में से कौन सा आहार शोथ उत्पन्न करता है? तो कौन सा आहार शोथ उत्पन्न करता है बताओ। फर्स्ट ऑप्शन इज नूतन शूक धान्य, सेकंड है नूतन शमी धान्य, थर्ड इज पुरान शमी धान्य and the fourth option is both A and B. तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे है the option number fourth which is both A and B. नूतन शूक धान्य और नूतन शमी धान्य, ठीक है, ये दोनों ही क्योंकि उनमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है तो उसकी वजह से यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है that is the correct option. Now the next question is निम्न में से किस वेग को धारण करने से शोथ उत्पन्न होता है? तो कौन सा ऐसा वेग है जिसको आप लोग अगर धारण करते हो तो शोथ उत्पन्न हो जाता है? फर्स्ट ऑप्शन इज वमन, सेकेंड ऑप्शन इज क्षवतु, थर्ड ऑप्शन इज उद्गार and the fourth option is all of above. Correct option क्या है यहाँ पे? All of above is the correct option. वमन, क्षवतु, उद्गार, इनको अगर आप लोग धारण करते हो, इनके वेग को धारण करने से शोथ उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे fourth option is the correct option. Now the next question is सहसा रोगी द्वारा किस प्रकार का आहार करने से शोथ की उत्पत्ति होती है? तो अगर सहसा रोगी है तो उसमें किस प्रकार का वो आहार करता है कि शोथ हो जाता है? फर्स्ट ऑप्शन इज गुरु अम्ल लवण, सेकंड इज पिष्टान, थर्ड इज मंदक and fourth is all of above. So the correct option here is the option number fourth which is all of above. मतलब गुरु अम्ल लवण पिष्टान या फिर मंदक, ऐसा कुछ भी अगर वो खाएगा, इनका सेवन करेगा सहसा रोगी, तो उसके द्वारा ऐसा सेवन करने से उसको शोथ की उत्पत्ति हो जाएगी। तो यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है all of above is the correct option for this question.
Now the next question is, निम्न में से किस व्याधि के उपद्रव स्वरूप शोथ की उत्पत्ति होती है? कौन सी ऐसी व्याधि है कि जो पहले व्याधि होती है और उसके बाद क्या होता है, उपद्रव, जो उसकी कॉम्प्लिकेशन होती है, एज अ कॉम्प्लिकेशन शोथ की उत्पत्ति हो जाती है। फर्स्ट ऑप्शन is प्रदर, सेकेंड ऑप्शन is भगंदर, third is अर्श and fourth option is all of above. So कौन सा है गाइस यहाँ पे correct option? Correct option here is the option number fourth which is all of above. प्रदर, भगंदर और अर्श, इन तीनों में ही जो कॉम्प्लिकेशन के स्वरूप में आता है वो होता है शोथ। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, शोथ का कौन सा भेद पहले लक्षणों से युक्त होता है फिर दोषों से? ठीक है, पहले सिम्टम्स आ जाते हैं और फिर दोष जो है वो दूषित होते हैं, तो ऐसा कौन सा भेद है? फर्स्ट ऑप्शन इज निज शोथ, सेकेंड इज आगंतुक शोथ, third option is both and the fourth option is none of above. तो यहाँ पे गाइस जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second which is आगंतुक शोथ। जो आगंतुक शोथ है उसमें क्या होता है, पहले लक्षण होते हैं और फिर दोष इन्वॉल्व होते हैं। सो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second which is आगंतुक शोथ। पहले लक्षणों से युक्त होगा फिर हो जाएगा दोषों से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निम्न में से क्या शोथ कारक नहीं है? मतलब इनमें से कौन सा है जो शोथ नहीं करता है उत्पन्न, इन्फ्लामेशन को उत्पन्न नहीं करता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देखो, द फर्स्ट ऑप्शन इज समुद्री हवा, सेकेंड ऑप्शन है बर्फ, थर्ड ऑप्शन इज अग्नि and the fourth option is all of above causes inflammation. ठीक है, यहाँ पे कौन सा है correct option? Correct option here is the option number fourth which is all of above causes inflammation. मतलब समुद्री हवा जो है वो भी इन्फ्लामेशन कॉज करती है, देन बर्फ भी इन्फ्लामेशन कॉज करती है और अग्नि भी। तो यहाँ पे ये है कि all of above causes inflammation, fourth option is the correct. Next one is, विषैले कृमियों के शरीर का कौन सा हिस्सा शोथजनक है? तो कौन सा ऐसा हिस्सा है जो आपको टच हो जाए तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन हो जाती है? फर्स्ट ऑप्शन इज पसीना, सेकेंड ऑप्शन है मलमूत्र, थर्ड ऑप्शन इज उनका शरीर पर चलना एंड फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ अबव। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is all of above. मतलब कि जो विषैले कृमि है उनका अगर पसीना भी लग जाए या मलमूत्र उनका लग जाए या फिर वो हमारे शरीर के ऊपर चल जाए तो वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाती है। और ये बहुत सारे आप सबके साथ भी हुआ होगा लाइफ में कभी ना कभी कि ऐसा होने पर वहाँ पे इन्फ्लामेशन उत्पन्न हो जाती है। Now the next question is, आत्मगुप्ता का कौन सा भाग शरीर पर लगने से शोथ उत्पन्न होता है? मतलब उसका कौन सा ऐसा भाग है जो कि पॉइजनस होता है या फिर जो शोथ उत्पन्न कर देता है, ठीक है, अगर टच हो जाए। फर्स्ट ऑप्शन इज फूल, सेकेंड ऑप्शन है फल, थर्ड ऑप्शन इज शूक या फिर रोए, and the fourth option is A and B both. Correct option यहाँ पे है the option number third which is shook या फिर रोए जो है उसके अगर टच कर जाए आत्मगुप्ता के तो वो that causes inflammation. Now the next question is भल्लातक का कौन सा भाग लगने से शोथ उत्पन्न होता है? तो यहाँ पे भल्लातक की बात हो रही है। फर्स्ट ऑप्शन इज उसके फूल का रस, सेकंड है फल का रस, थर्ड इज पत्र and the fourth option is A and B both. Correct option here is the option number fourth which is A and B both. मतलब भलातक के अगर फूल का रस या फिर फल का रस आपको टच हो जाता है तो that causes शोथ, ठीक है। The next question is you can see 2018 AIPGT में पूछा जा चुका है, चरक मत अनुसार निम्नोक्त कौन सा शोथ रोग का उपद्रव है? अब यहाँ पे पूछ रहे हैं शोथ का उपद्रव कि जो आपका अगर इन्फ्लेमेशन है तो उसका एज अ कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है। फर्स्ट ऑप्शन इज हिक्का, सेकंड ऑप्शन इज कास, थर्ड ऑप्शन इज श्वास and the fourth option is Pandu. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number third which is श्वास। चरक जी के मत अनुसार जो श्वास रोग है वो हो जाता है अगर आपको पहले शोथ हुआ है तो उसके कॉम्प्लिकेशन स्वरूप आपको श्वास रोग हो जाएगा। Now the next question is त्रिशोथीय अध्याय किस चतुष्क के अंतर्गत है? तो चतुष्क बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार मैं आपको समझा चुकी हूँ, इजी सी चीज़ है लेकिन आप लोग ऐसी चीज़ें स्किप करते हैं तो that causes problem in the exam. यहाँ पे मैंने चतुष्क के ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेंशन कर दूंगी। जिस जिसने देख ली है वेल एंड गुड, जिसने नहीं देखा, नहीं पता चतुष्क क्या होते हैं, you can check the video और फिर आपको पता चल जाएगा और उसको पढ़ना है अच्छे से, राइट। तो यहाँ पे देखो तो फर्स्ट ऑप्शन इज कल्पना, सेकेंड ऑप्शन इज भेषज, थर्ड ऑप्शन इज रोग and the fourth option is योजना। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number third which is रोग। तो जो त्रिशोथी अध्याय है वो रोग चतुष्क के अंतर्गत आता है, तो third option is the correct option for this question which is रोग। Now the next question is Charak अनुसार रोहिणी में दोष प्राधान्य। तो रोहिणी में पूछ रहे हैं कि दोष प्राधान्य क्या है। फर्स्ट ऑप्शन इज वात, सेकंड ऑप्शन है पित्त, third option is कफ and the fourth option is त्रिदोष। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is the option number fourth which is त्रिदोष, that is the प्राधान्य in Rohini. Okay, now the next question is चरक अनुसार रोहिणी से ग्रस्त रोगी के जीने की परम अवधि है, तो वो कितने दिन जीता है, जो परम कितने दिन जीता है जो कि रोहिणी से ग्रस्त है। फर्स्ट ऑप्शन इज दस दिन, सेकंड ऑप्शन है सात दिन, थर्ड ऑप्शन इज पाँच दिन and the fourth option is तीन दिन। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys that is the option number fourth which is तीन दिन। चरक जी के अनुसार रोहिणी से ग्रस्त जो रोगी होता है उसके जीने की परम अवधि जो मतलब मैक्सिमम टू मैक्सिमम वो जी सकता है वो थ्री डेज। तो यहाँ पे fourth option is the correct option. Now the next question is तनु त्वक च अतिसारी किस शोथ का लक्षण है? तो बताओ यहाँ पे तनु त्वक है, ठीक है, एक तो तनु त्वक वाला है और च अतिसारी भी है, तो ऐसा जो है वो किस शोथ में होता है कि तनु त्वक हो जाती है और अतिसार हो जाता है। फर्स्ट ऑप्शन इज वातिक, सेकंड ऑप्शन है पैतिक, थर्ड ऑप्शन is श्लेष्मिक and the fourth option is द्वंद्वज। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second which is पैतिक में ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज असृग्धर के कारण शोथ की उत्पत्ति होने का वर्णन किसने किया है? ठीक है, असृग्धर के कारण शोथ की उत्पत्ति किसने बताई है? फर्स्ट ऑप्शन है Charak, second is Bhagwat, third is both and the fourth is Bhav Prakash. यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second which is Bhagwat. Acharya Bhagwat ji ने बताया है कि असृग्धर हो जाने के कारण शोथ की उत्पत्ति होती है, उन्होंने इस चीज़ का वर्णन किया है। यहाँ पे second option is the correct option which is Bhagwat. Next question is Charak अनुसार उपजीविका एवं अधिजीवा का क्रमशः दोष प्राधान्य क्या है? क्रमशः का मतलब है रिस्पेक्टिवली पूछ रहे हैं कि फर्स्ट आप लोग उपजीविका का मानिए और सेकंड इज अधिजीवा का। तो फर्स्ट ऑप्शन इज कफ एवं वात कफ, सेकंड इज कफ एवं कफ रक्त, थर्ड है वात कफ एवं कफ and the fourth is cough in both. तो जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे that is option number fourth which is cough in both. तो आपको उपजीविका और अधिजीवा इन दोनों में ही कफ मिलता है, तो क्रमशः जो दोष प्रधान है वो कफ ही है दोनों में। तो यहाँ पे जो फोर्थ है ना कफ, that is the correct option in this question, cough in both. ठीक है, now the next question is Charak ने दारुण किसे कहा है? तो इनमें से दारुण जो है वो कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है गलशुंडिका, सेकंड ऑप्शन इज कर्णमूल शोथ, third option is Neelika and the fourth option is शंखक। तो क्या है गाइस, दारुण रोग उन्होंने किसको बोला है? उन्होंने बोला है शंखक को दारुण रोग। यहाँ पे जो शंखक है fourth option is the correct option. Charak ने दारुण शंखक को कहा है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। Now the next question is रोग की प्रकृति, अधिष्ठान और समुत्थान क्या है? ठीक है, किसी भी रोग का पूछ रहे हैं कि जो तीन चीज़ें हैं, प्रकृति, अधिष्ठान और समुत्थान, इनको हम लोग क्या बोलते हैं। फर्स्ट है कि क्या ये त्रिविध रोग संग्रह होते हैं, सेकेंड इज त्रिसूत्र, थर्ड इज त्रिदंड एंड फोर्थ ऑप्शन इज त्रिविध बोध संग्रह। तो रोग का प्रकृति, अधिष्ठान और समुत्थान, इन तीनों को मिलाकर के गाइस क्या बोला जाता है, उनको हम लोग बोलते हैं त्रिविध बोध संग्रह, which is option number fourth. So यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। त्रिवृद्ध बोध संग्रह के अंदर आता है प्रकृति, अधिष्ठान और समुत्थान ऑफ द रोग। Fourth option is the correct option. Now the next question is, okay, so you can see बोध्य संग्रह कितने हैं। ठीक है, इजी सा क्वेश्चन है, बोध्य संग्रह पूछ रहे हैं। First is 2, second option is 3, third option is 4 and the fourth option is 5. यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second which is 3। बोध्य संग्रह कितने हैं? According to Acharya Charak there are 3 बोध्य संग्रह। So second option is the correct option. Next question is, स्त्रियों में अधोभाग से प्रारंभ होने वाला शोथ होता है। तो अगर अधोभाग से प्रारंभ हो रहा है शोथ तो वो कैसा होता है, उसकी साध्य साध्यता का क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन इज साध्य, सेकंड ऑप्शन इज याप्य, थर्ड ऑप्शन इज असाध्य and the fourth option is none of above. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है गाइस वो ऑप्शन आप लोग मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में। तो let me know in the comment section guys कि स्त्रियों में अधोभाग से प्रारंभ होने वाला शोथ जो है उसकी साध्य साध्यता कैसी होती है। तो यहाँ पे आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि option first, second, third, fourth में से कौन सा करेक्ट है। So that's it for today's video. Let me know in the comment section कि आप लोग कौन सी वीडियो चाहते हैं कि मैं आगे अपलोड करूं फॉर यू गाइस। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe the channel also. Thank you so much guys.